हो गया आगाज अब रण का, बस युग बदलने की तैयारी है। हो गया आगाज अब रण का, बस युग बदलने की तैयारी है। इतिहास वही दोहराएगा जिसका संघर्ष अभी जारी है। नमस्कार दोस्तों, मैं सोनू पाल, आप सभी का हमारे YouTube channel TARGET FIRST सभी का स्वागत और अभिनंदन करता हूं। दोस्तों, जैसा कि आप समझ सकते हैं, जान रहे हैं कि SSC GD का एग्जाम लगातार चल रहा है, अभी दो तीन दिन का गैप है, तो आपके बीच हम हैं। देखिए दोस्तों, SSC GD 2021 का एग्जाम चल रहा है। आज हम लोग बात करेंगे स्ट्रेटेजी कि जो क्वेश्चंस आ रहे हैं, किस लेवल के क्वेश्चन आ रहे हैं, पिछले बार से क्वेश्चन का लेवल इस बार किस तरह का है और एवरेज बच्चे कितने क्वेश्चन अटेम्प्ट कर रहे हैं। और खास तौर पर जो झारखंड से बच्चे बिलोंग करते हैं उन लोग के लास्ट में एक कट ऑफ एनालिसिस भी है, तो जो कम से कम झारखंड के बच्चे हैं वो इस वीडियो को तो जरूर अंत तक देखेंगे। और मेरा एक दावा है आपसे, अगर आप इस वीडियो को पूरा अंत तक देखते हैं तो आपको जो क्वेश्चन, आपका जो क्वेश्चन अटेम्प्ट है, दो से तीन नंबर आपका, दो, दो से तीन क्वेश्चन आप ज़्यादा अटेम्प्ट कर पाएंगे अगर आप इस वीडियो को पूरा अंत तक देखते हैं तो। देखिए दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि हम हर शिफ्ट का एनालिसिस वीडियो करते हैं सेंटर पर जाकर, ठीक है। तो जो भी एक्सपीरियंस हमको वहां से मिला है, उन बच्चों से मिला है जो हमें क्वेश्चंस बताते हैं और जो अटेम्प्ट बताते हैं और जो लेवल बताते हैं, और मेरा खुद का भी एक्सपीरियंस है क्योंकि मेरा भी एग्जाम 16 तारीख को फर्स्ट डे में था, फर्स्ट डे फर्स्ट शिफ्ट में मेरा भी एग्जाम था, एग्जाम देकर आए हैं। तो मेरा, मेरा जो अकॉर्डिंग हम अपने हिसाब से और जो बच्चे एग्जाम देकर आ रहे हैं उनके हिसाब से आपको हम स्ट्रेटेजी बताएंगे। तो दोस्तों, मैक्सिमम बच्चे, मैक्सिमम बच्चे का, बच्चों का कहना यह है, स्टूडेंट्स का कहना यह है कि हम क्वेश्चन पूरा अटेम्प्ट नहीं कर पा रहे हैं। तो स्वाभाविक सी बात है दोस्तों, अगर आप 100 क्वेश्चन अटेम्प्ट नहीं कर पा रहे हैं तो आपको 100 क्वेश्चन, जितना भी क्वेश्चन छूट रहा है, मान लीजिए अगर 5 क्वेश्चन भी आप नहीं देख पा रहे हैं तो 5 क्वेश्चन में से आप एक दो क्वेश्चन तो जरूर आप सही कर सकते थे। तो मतलब कि 2 से 3 नंबर तो आपका यहीं पे कम हो गया। 5 क्वेश्चन अटेम्प्ट नहीं कर पाए, देख नहीं पाए, मतलब कि 2 नंबर तो आपका चला गया वहां पे। 2 नंबर ही आता, 1 नंबर ही आता, 1 नंबर ही अगर आपका आ जाता, अगर क्वेश्चन अटेम्प्ट कर लेते हैं तो आप हजारों बच्चे से ऊपर हो जाते हैं। तो वही उसी टॉपिक पे आज हम लोग बात करेंगे। तो देखिए दोस्तों, ये तो कंफर्म है कि इस बार जो जीडी का एग्जाम हो रहा है 2021 का, वो 2018 में जो SSC GD का एग्जाम हुआ था उससे बहुत ज़्यादा डिफरेंस है और क्वेश्चन का लेवल उस अकॉर्डिंग 2018 के लेवल से ये बहुत अपर है। और एक बात और है कि इसमें वन बाई फोर्थ जो नेगेटिव मार्किंग भी है, जो कि 2018 में नेगेटिव मार्किंग नहीं था। तो ये बात आप कंफर्म रखिए, आप मेरी माने तो इस बार जो कट ऑफ है लगभग उससे जो एक दो नंबर जरूर कम जाएगा। इस बार कट ऑफ कम, एक दो नंबर क्यों कट ऑफ कम जाएगा? क्योंकि क्वेश्चन का लेवल जो है, जो प्रैक्टिस सेट बच्चे मार के आ रहे हैं, जो भी टेक्स्ट बुक सॉल्व करके आ रहे हैं, प्रैक्टिस सेट मार के आ रहे हैं, उनका जो नंबर था वो उसी हिसाब से आ रहा था, अस्सी बिरासी नंबर आ रहा था। लेकिन एग्जाम में बैठने के बाद वो क्वेश्चन का लेवल अप हो गया, तो इसलिए बच्चे थोड़ा फ्रस्ट्रेट भी हो गए हैं कुछ और टाइम मैनेज नहीं कर पाए हैं। तो पहले देखिए, पहला बात मेरा ध्यान रखिए कि आप अगर एग्जाम देने जा रहे हैं अगर आपका मंडे को एग्जाम है या मंडे के बाद से एग्जाम है, तो आप अगर एग्जाम देने जा रहे हैं तो पहला चॉइस आपका होना चाहिए कि पहला चॉइस आप reasoning करें। Reasoning, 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 पहला चॉइस आप reasoning करें। कोशिश करें कि ये 30 मिनट के अंदर हो जाए। 30 मिनट के अगर अंदर हो जाता है reasoning, क्योंकि reasoning भी जो है वो भी आसान नहीं है, आसान है लेकिन टाइम टेकन है। तो कोशिश करें कि आप 30 मिनट के अंदर अगर आप reasoning कंप्लीट कर लेते हैं, उसके बाद, उसके बाद आपको जो इजी लगता है, या फिर आपको हिंदी इजी लगता है तो हिंदी अटेम्प्ट कर लें, या फिर आप इंग्लिश लिए हैं तो इंग्लिश अटेम्प्ट कर लें। इसी में यही एक सब्जेक्ट है, यही एक सेक्शन है जो आपको नंबर, अच्छा नंबर गेन कर सकता है। आप इसमें अच्छे नंबर ला सकते हैं, 22-23 बच्चे भी ला रहे हैं इसमें, इजी है, तो इसमें आपको परफेक्ट नंबर आएगा। उसके बाद, उसके बाद आप जरूर से जीएस, जीएस पे चले जाएं। जीएस भी बहुत उटपटांग पूछ रहा है। अगर यहां पर अगर आप 10 नंबर भी ले आते हैं, 10 नंबर क्वेश्चन आप 12-13 अटेम्प्ट करें आप अपने हिसाब से, 12 13 15 अगर आप अटेम्प्ट कर लेते हैं तो बहुत अच्छा स्कोर है, आप मेरी माने तो बहुत अच्छा स्कोर है अगर 10-15 अगर क्वेश्चन अटेम्प्ट कर ले रहे हैं इस बार SSC GD के एग्जाम में, ठीक है। और अंतिम समय में, अंतिम समय में कम से कम हाथ में 40 से 45 मिनट का, 40 से 45 मिनट आप हाथ में रखें मैथ के लिए, ठीक है। क्योंकि मैथ जो है सारे क्वेश्चन नहीं, कम से कम 25 क्वेश्चन मैथ में आ रहे हैं, इसमें से 7 से 8 क्वेश्चन कैलकुलेटिव है। 7 से जो 8 क्वेश्चन है ये कैलकुलेटिव है और इसे टाइम टेकन लग रहा है, इसमें समय लग रहा है। तो आप सबसे अंतिम में रखें मैथ को, ठीक है, ताकि अगर आपका अगर मैथ नहीं हो पाता क्योंकि कैलकुलेटिव है, अगर मैथ के चक्कर और reasoning के चक्कर में रह गया आपका, अगर हिंदी और जीएस का क्वेश्चन छूट गया तो बहुत नुकसान हो जाएगा दोस्तों, क्योंकि 5 मिनट में आप हिंदी मार सकते हैं और 5-7 मिनट में हिंदी और 5-7 मिनट में जीएस, मतलब कि 15 मिनट में, 15 मिनट में आप हिंदी और 15 मिनट में हिंदी और जीएस को आप कंप्लीट कर सकते हैं, ठीक है। और अंतिम में आप 40 से 45 मिनट रखिए मैथ के लिए और कोशिश कीजिए कि आपका reasoning जो है वो कंप्लीट हो जाए। और हाँ, एक बात और, अगर आप किसी भी reasoning या फिर मैथ के क्वेश्चन में फंस जा रहे हैं, अगर इजी, कितना भी इजी क्वेश्चन है, अगर आप फंस जा रहे हैं तो आप स्किप कर लें उस क्वेश्चन को, स्किप कर लें, ठीक है। उस क्वेश्चन को क्या कर लें आप, स्किप कर लें, या फिर मार्क एंड रिव्यू लगा दें कि आपको ये क्वेश्चन आता है, आप उसे बाद में अटेम्प्ट करना चाहते हैं। मैं लेकिन आपको हम बता दें कि आप मार्क एंड रिव्यू का 4 से 2 3 4 5 से क्वेश्चन आप ज़्यादा नहीं देख पाएंगे। अगर आप 10-15 क्वेश्चन लगा दे रहे हैं और सोच रहे हैं कि हम वापस आके हम मार्क एंड रिव्यू वाला क्वेश्चन अटेम्प्ट कर लेंगे, तो ये पॉसिबल बहुत, ये होना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है, ठीक है। तो कोशिश कीजिएगा कि एक बार में क्वेश्चन अटेम्प्ट करें और एक बार में क्लियर कर दें। और कितना भी ईजी है, अगर दो और दो क्वेश्चन में आया, अगर चार, अगर आपका आंसर पांच आ रहा है तो एक बार करें और दूसरा बार ना करें, ठीक है। एक बार कर ले, अगर नहीं बना तो उसको मार्क एंड रिव्यू करके छोड़ दें, उसके बाद फिर वापस आके करें, क्योंकि जो अभी हो सकता है दिमाग में नहीं लग रहा होगा इसमें, लेकिन फिर अभी आएंगे वापस घूम के आएंगे तो माइंड रिफ्रेश हो जाएगा। जीएस और reasoning के क्वेश्चन को करके आएंगे तो माइंड थोड़ा सा रिफ्रेश होगा और फिर इस पर ध्यान लगाइएगा आपका। तो पांच क्वेश्चन अगर मार्क एंड रिव्यू वाला क्वेश्चन करते तो उसमें से दो तीन क्वेश्चन आपका कंफर्म बन जाएगा। आप इस बात को देखिएगा, या फिर अभी भी आप अगर टेस्ट मार रहे होंगे ना, टेस्ट बुक मार रहे होंगे या फिर ऑफलाइन ही मार रहे हो, तो आप ये वाला एक्सपेरिमेंट करके देखिएगा, आप हंड्रेड परसेंट सक्सेसफुल होइएगा। फिर हमको आप बोलिएगा कि ये क्या है ये, ठीक है। तो हम कह रहे हैं कि कितना भी इजी क्वेश्चन हो, दो और दो पाँच चार आ रहा है आंसर होना चाहिए, लेकिन आपका पांच आ रहा है तो उस क्वेश्चन को मार्क एंड रिव्यू करके छोड़ दीजिएगा, ठीक है। ये हो गया बात। दोस्तों उम्मीद करते हैं कि आपको ये स्ट्रेटेजी जो है थोड़ा सा मेरा समझ में आएगा। ये हम अपने अनुभव के हिसाब से बता रहे हैं और जो भी स्टूडेंट जिनसे भी हम पूछते हैं क्वेश्चन वो भी अपना बताते हैं कि स्ट्रेटेजी क्या है उनका, और वो भी अपना स्ट्रेटेजी कुछ ना कुछ सब हर स्टूडेंट अपना अपना स्ट्रेटेजी लेकर जाता है, ठीक है। तो मेरे अकॉर्डिंग ये स्ट्रेटेजी आपके लिए बेस्ट होगा, ठीक है। और दोस्तों एक बात और, अगर आप झारखंड से आते हैं, ठीक है जी, झारखंड से आ रहे हैं, ठीक है, तो जनरल बहुत लोगों का क्वेश्चन है कि कितना क्वेश्चन अटेम्प्ट करना उचित रहेगा। तो देखिए अगर आप जनरल से आ रहे हैं झारखंड से, ठीक ना, जनरल से आ रहे हैं, तो आप अगर 70 से 75 नंबर कर रहे हैं, 70 से 75, कोशिश कीजिएगा जितने भी हैं, कोशिश आप ये कीजिएगा कि आप जितना भी क्वेश्चन अटेम्प्ट करें ना वो 100% क्वेश्चन अटेम्प्ट करें, मतलब कि 100% जिसमें आपको श्योर हो आप उस क्वेश्चन को मैक्सिमम क्वेश्चन अटेम्प्ट करें। अगर कुछ क्वेश्चन पाँच छः क्वेश्चन ऐसा लें जिसमें आपको फिफ्टी फिफ्टी हो, फिफ्टी फिफ्टी मतलब दो क्वेश्चन पे आपको डाउट है, दो क्वेश्चन पे अगर आपको डाउट है तो वो क्वेश्चन को आप अटेम्प्ट कर लें मेरे हिसाब से, ठीक है। लेकिन ज़्यादा क्वेश्चन रिस्क नहीं लेना है क्योंकि इस बार माइनस मार्किंग भी है और नॉर्मलाइजेशन में नंबर उसी का बढ़ेगा जिसका माइनस मार्किंग कम होगा, ठीक है। आप प्रीवियस ईयर उठा के आप देख लीजिए, जो ग्रुप डी का एग्जाम हुआ है उसमें जितना कम लोग माइनस मार्किंग मारा उसका उतना नंबर इंक्रीज हुआ है, तो इस बात का आप ध्यान रखेंगे खास तौर पर, ठीक है। जनरल अगर ओबीसी से आते हैं तो आप 70 से 75 क्वेश्चन अटेम्प्ट कर रहे हैं, तो मान लीजिए पांचों क्वेश्चन गलत हो रहा है तो आपके पास छियासठ सड़सठ नंबर आपके पास आ रहा है, सिक्सटी सिक्स, सिक्सटी सेवन नंबर आ रहा है। तो सिक्सटी सिक्स, सिक्सटी सेवन नंबर में आप फिक्स हो जाइए कि पैंसठ नंबर, पैंसठ नंबर से ऊपर इसका कट ऑफ नहीं जाएगा, ठीक है। पैंसठ से छियासठ नंबर, पैंसठ छियासठ नंबर अगर आपका आ जाता है तो आप सेफ जोन में हैं। और ओबीसी की बात करें, ओबीसी का बात करें तो आप क्वेश्चन 70 से 72 क्वेश्चन अटेम्प्ट करें, बहत्तर तिहत्तर क्वेश्चन अटेम्प्ट करें। अगर आपका चौंसठ से पैंसठ जा रहा है, चौंसठ से पैंसठ नंबर आ रहा है, चौंसठ से पैंसठ नंबर आ रहा है तो आप बिल्कुल सेफ जोन में हैं, ठीक है। और एससी की बात करें, एससी जितना भी, क्योंकि बहुत सारे बच्चों से हम क्वेश्चन पूछते हैं कितना क्वेश्चन अटेम्प्ट किए, ठीक है।